डियर स्टूडेंट, आप सभी का AP study commerce and English Guruji channel में स्वागत है। ये उदाहरण क्रमांक 35 देखिए, इसमें शंकर और मंगल साझेदार हैं जो क्रमशः तीन अनुपात पाँच और दो अनुपात पाँच के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। ये प्रश्न 2010 और 2013 में आया हुआ है, इसलिए हम जो है इस पर वीडियो बना दे रहे हैं ताकि आप लोगों को पूरा जानकारी क्लियर रहे। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, तो ये जो है पूंजी का समायोजन से संबंधित प्रश्न है। उदाहरण जो है पूंजी का समायोजन जो वाला जो प्रश्न है, ये देखिए पूंजी का समायोजन से संबंधित प्रश्न है, तो इसको आपको ध्यान में रख करके इसको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे शंकर और मंगल साझेदार हैं जो क्रमशः तीन अनुपात पाँच और दो अनुपात पाँच के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। उनकी स्थिति विवरण जो उनका स्थिति विवरण निम्नलिखित है। तो यहाँ पे दायित्व और संपत्ति दोनों दिया हुआ है। अब इसके आधार पे हमको यहाँ पे देखिए शर्त को देखिए, इन्होंने उमेश को इस शर्त पर कि वह व्यापार में एक हज़ार रुपये ख्याति के तथा नई फर्म के नई फर्म में लाभ का एक बटे तीन भाग प्राप्त करने के लिए यथेष्ट पूंजी देगा। यहाँ पर जो शब्द है यथेष्ट पूंजी, मतलब कितना पूंजी देगा ये नहीं बताया है, इसी को हमको ज्ञात करना है। इसका कैलकुलेशन करके हम जो है बनाएंगे। तो फर्म में प्रवेश देने का निश्चय किया, यह भी निश्चय किया कि डूबत ऋण के डूबत ऋण के लिए संचय सौ रुपये तक घटा दिया जाए और दो हज़ार रुपये जो है स्टॉक दो हज़ार रुपये पर पुनर्मूल्यांकित किया जाए, संयंत्र का मूल्य पाँच सौ रुपये कर दिया जाए, पुनर्मूल्यांकन खाता, साझेदारों का पूंजी खाता और नए साझेदार साझेदारी के का स्थिति विवरण बनाइए, लाभ हानि विभाजन अनुपात भी बताइए। तो यहाँ पर क्या होगा, पुनर्मूल्यांकन खाता पहले बना लेते हैं। तो पुनर्मूल्यांकन खाता में हम देखेंगे कि क्या बोल रहा है, संचितियों को यह निश्चय किया कि डूबत ऋण के डूबत ऋण के संचितियों संचय सौ रुपये तक घटा दिया जाए। तो डूबत ऋण का संचय को कितना तक घटाने के लिए बोल रहा है, सौ रुपये तक। मतलब यहाँ पर संचय कितने का है, चार सौ रुपये का है, इसको हम सौ रुपये घटा देंगे तो कितना बच जाएगा, यहाँ पे तीन सौ रुपया बच जाएगा। ठीक है, यहाँ पर लिखा क्या है, सौ रुपये तक घटा दिया जाए। ठीक है, तो यहाँ पर कितना बच गया, सौ रुपये हम घटा देंगे तो चार सौ का सौ रुपये घट गया तो कितना बचा यहाँ पे तीन सौ रुपया। तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, डूबत ऋण अकाउंट, डूबत ऋण आयोजन खाता करके यहाँ पे तीन सौ रुपया हमने लिख दिया। ठीक है, ये डूबत ऋण खाता करके तीन सौ रुपये यहाँ पे लिख दिया। ठीक, उसी प्रकार यहाँ पे पुनर्मूल्यांकन करना है किसका, स्टॉक का दो हज़ार रुपये पर पुनर्मूल्यांकन। स्टॉक पहले कितने का था, तो स्टॉक पहले पंद्रह सौ का था, अब दो हज़ार मतलब पाँच सौ की वृद्धि हुई, तो इसी को हमने स्टॉक खाता को करके लिख दिया पाँच सौ रुपये। ठीक, तो यहाँ पे दोनों समझ में आ गया होगा, क्योंकि संचितियों में कमी होगा तो हम यहाँ इधर लिखते हैं और स्टॉक में वृद्धि हो रहा है, क्योंकि ये स्टॉक जो है व्यापार की संपत्ति है, इसलिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये में वृद्धि है तो इसलिए लिख दिए। ठीक, अब प्रश्न में दिया हुआ है कि इस संयंत्र का मूल्य पाँच सौ रुपये कर दिया जाए तो संयंत्र का मूल्य कितना था, तो संयंत्र का मूल्य देखिए छः सौ पचास था, इसमें डेढ़ सौ रुपये कमी करके पाँच सौ रुपये कर दिया गया। तो यहाँ पर लिख देंगे मशीनरी अकाउंट, मतलब मशीन खाता से करके एक सौ पचास रुपये, क्योंकि डेढ़ सौ रुपये कमी होगा, पहले छः सौ पचास का था और उसको पाँच सौ रुपये कर दिया गया, मतलब डेढ़ सौ रुपये का अंतर हुआ, इसलिए डेढ़ सौ रुपये लिख दिया यहाँ पे। बस इतना ही है पुनर्मूल्यांकन खाता में। तो हम इधर को जोड़ दिए तो आठ सौ रुपया, लेकिन इधर डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ आठ सौ में डेढ़ सौ को घटाए तो जो अंतर की राशि है वो साढ़े छः सौ रुपया। इस साढ़े छः सौ को हमने बांटा शंकर और मंगल को, कौन से अनुपात में बांटा, तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है तीन तीन बटे पाँच है दो बटे पाँच, तो इसी में हमने बांट दिया। शंकर को तीन बटे पाँच भाग दिया उसका, मंगल को दो बटे पाँच भाग, तो इस छः सौ पचास का तीन बटे पाँच भाग निकालेंगे तो तीन सौ नब्बे रुपया और दो बटे पाँच भाग निकालेंगे तो दो सौ साठ रुपया आएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं पूंजी खाता, साझेदारों का पूंजी खाता बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, चिट्ठा में जो लिखा रहता है पूंजी शंकर और मंगल का दो हज़ार और एक हज़ार, इसी को लिखेंगे और उसको शेष लाया गया करके लिखते हैं। तो यहाँ पर देखिए बाई बैलेंस बी डी मतलब शेष लाया गया करके आप लिख लीजिएगा दो हज़ार, शंकर का और मंगल का एक हज़ार रुपये। अब रोकड़ खाता को, रोकड़ खाता को करके लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर ये उमेश की जो राशि है ये अभी ज्ञात नहीं हुई है, इसलिए यहाँ पर को छोड़ दीजिएगा, रोकड़ खाता को करके आपको लिख करके रखना है। ठीक है, फिर उसके बाद प्रीमियम ख्याति खाता को करके लिखना है। तो प्रीमियम की राशि कितना लेके आ गया, तो प्रीमियम की राशि जो लेकर के आया है वो है एक हज़ार रुपये ख्याति के लिए। अब इस एक हज़ार की जो ख्याति लेकर के आया है, इस ख्याति की राशि को जो है हम तीन अनुपात पाँच और दो अनुपात पाँच में जो है बांट देंगे, मतलब तीन अनुपात दो है ये, सॉरी तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच, मतलब इसको तीन अनुपात दो में बांट देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, तो हमारा आ गया देखिए ख्याति की राशि छः सौ और चार सौ रुपया आ गया। क्लियर है। अब हम पुनर्मूल्यांकन खाता को करके लिखेंगे। पुनर्मूल्यांकन से ये वाला जो आया है लाभ शंकर का और मंगल का तीन सौ नब्बे और दो सौ साठ, इसको हमने तीन सौ नब्बे और दो सौ साठ लिख दिया। अब देखिए इसकी तो राशि हमको ज्ञात नहीं हुई है उमेश की, लेकिन हमने इन दोनों का राशि को ज्ञात कर लिया। इसको आपको जोड़ दिए तो दो हज़ार नौ सौ नब्बे और इसका सोलह सौ साठ रुपया। इसी को हम इधर क्या लिख देते हैं, शेष लाया गया करके लिख देते हैं, दो शेष ले जाया गया करके दो हज़ार नौ सौ नब्बे और सोलह सौ साठ। ये वाला अभी हमने ज्ञात नहीं किया उमेश का, इसको ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करते हैं, तो इन दोनों का राशि को हम जोड़ लेते हैं और कितने भाग के लिए है इसको देख लेते हैं, उसके हिसाब से अब हम उमेश का भाग निकालेंगे। इसके लिए नया अनुपात की गणना करनी पड़ती है। नया अनुपात की गणना हमने पिछले वीडियो में भी बताया है, यहाँ पर भी दिया हुआ है। देखिए नया अनुपात फर्म की पूंजी एक में से उमेश एक बटे तीन भाग प्राप्त करेगा, मतलब एक भाग एक बटे तीन भाग के लिए उमेश को साझेदार बना रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, एक भाग में से एक बटे तीन भाग को घटा देंगे तो शेष बचेगा कितना, दो बटे तीन भाग। तो शेष भाग पुराने साझेदार अपने पुराने अनुपात में ही बांट लेंगे। तो साझेदार का पुराना भाग कितना है, तो साझेदार का पुराना जो भाग है वो है देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है तीन ये लिखा है तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच लिखा हुआ है। तो तीन बटे पाँच भाग जो है कौन बांटेगा, शंकर, और दो बटे पाँच भाग मंगल। तो यहाँ पर हमने ऐसा ही किया, दो बटे ये जो दो बटे शेष तीन है ना, दो बटे तीन का तीन बटे पाँच भाग शंकर ने लिया, तो तीन दो ने छः और पाँच तिया पंद्रह, ठीक है। उसी प्रकार दो बटे तीन भाग का दो बटे पाँच भाग प्रश्न के हिसाब से उसको मंगल ने लिया, तो हम क्या लेंगे, दो दो ने चार और तीन पंच छः पंद्रह। अतः नया अनुपात निकालेंगे तो छः अनुपात चार, लेकिन ये इसका एक बटे तीन है, इसका भी नीचे में पंद्रह आना चाहिए, तो तीन को पाँच से गुणा करने तीन पंच छः पंद्रह आएगा। तो हम क्या कर देंगे यहाँ पे देखिए, ये छः बटे पंद्रह यहाँ से लिख दिए, नीचे में चार बटे पंद्रह इसको लिख दिए, अनुपात एक बटे तीन इसी को लिखे हैं, एक बटे तीन उमेश का भाग, लेकिन इसको भी हम इसके हर जैसे यहाँ पे पंद्रह यहाँ पर पंद्रह वैसे ही यहाँ पर भी इसका पंद्रह करेंगे, इसलिए पाँच से गुणा कर देंगे, पाँच एक कम पाँच और पाँच या पंद्रह, मतलब छः अनुपात पंद्रह, चार अनुपात पंद्रह और पाँच अनुपात पंद्रह होगा, जिसको हम छः अनुपात चार अनुपात पाँच लिख सकते हैं। छः अनुपात चार अनुपात पाँच लिख लिए। अब देखेंगे कि पुराने साझेदारों का कुल अनुपात क्या है, तो पुराने साझेदार जो हैं शंकर और मंगल हैं, तो छः और चार, तो छः और चार मतलब टोटल दस अनु, टोटल भाग कितना है दस भाग, और दस भाग के लिए उनकी पूंजी, तो पुराने साझेदारों की कुल पूंजी, तो पुराने साझेदारों के दस भाग के लिए कुल पूंजी कितना, तो हम इसी में से लेंगे। ये देखिए दो हज़ार नौ सौ नब्बे और सोलह सौ साठ निकाले हैं ना, इसका जो शेष है उसी को जोड़नों को जोड़ेंगे, तो दो हज़ार नौ सौ नब्बे और सोलह सौ साठ को जोड़ दिए यहाँ पे, तो ये देखिए कहाँ पर आया दो हज़ार नब्बे, नौ सौ नब्बे और सोलह सौ साठ जोड़ते चार हज़ार छः सौ पचास। चूँकि ये चार हज़ार छः सौ पचास जो है दस भाग के लिए है, चार हज़ार छः सौ पचास कितने भाग के लिए, दस भाग के लिए। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो उमेश का जो भाग है वो पाँच है, तो इस पाँच भाग के लिए कैलकुलेशन निकालेंगे, इस पाँच भाग का हम गणना करेंगे। तो चूँकि दस भाग के दस अनुपात की पूंजी बराबर चार हज़ार छः सौ पचास, इसलिए इसलिए जो है पाँच अनुपात की पूंजी होगी, तो चार हज़ार छः सौ पचास बटे दस कर देंगे, क्योंकि दस भाग के लिए चार हज़ार छः सौ पचास, तो पाँच भाग के लिए कितना होगा, गुणा कर देंगे पाँच से, तो हमारा यहाँ पे काट देंगे, तो यहाँ पे जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो कटा और पाँच पच्चीस पच्चीस का पाँच हाथ का दो, पाँच छक्के तीस, दो बत्तीस का दो हाथ का तीन, और पाँच चौक बीस और तीन तेईस, तो यहाँ पे तेईस सौ पच्चीस रुपया आ जाएगा। और इसी को हमने यहाँ पर लिखा, ये देखिए तेईस सौ पच्चीस रुपया जो है हम यहाँ पर लिखेंगे उमेश के हिस्से में, और इसी को हम योग लगा देंगे, और इधर जो है बैलेंस शेष लाएगा ले जाएगा करके तेईस सौ पच्चीस रुपया यहाँ पर भी उसको लिख देंगे। और इसी के हिसाब से हमको चिट्ठा भी बनाना है। तो चिट्ठे में देखिए, चिट्ठे में जो लिखेंगे साझेदारों की पूंजी, तो इसको लिखना है दो हज़ार नौ सौ नब्बे, सोलह सौ साठ और दो हज़ार तीन सौ पच्चीस। यहाँ पे देखिए पूंजी खाता से करके लिख दिए शंकर, मंगल और उमेश, दो हज़ार नौ सौ नब्बे, सोलह सौ साठ, दो हज़ार तीन सौ पच्चीस। क्रेडिटर चार सौ रुपये का, जैसे पहले चिट्ठा में दिया हुआ क्रेडिटर को लेनदार चार सौ रुपये का वैसा ही रहेगा। रोकड़, रोकड़ में जो है छः सौ पचास रुपये पहले का था, इसमें आ, हम ख्याति की राशि को जोड़ेंगे और साझेदार जो उमेश ने लेके आया उसकी पूंजी की राशि को भी जोड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे कैश इन हैंड तीन हज़ार नौ सौ पचहत्तर कैसे आया? तो कैश इन हैंड मतलब कैश रोकड़, रोकड़ में हम क्या क्या को जोड़ दिए, पहले तो इस छः सौ पचास रुपये को जोड़ेंगे तो हम यहाँ पे लिख देंगे छः सौ पचास रुपये, ठीक है, प्लस छः सौ पचास प्लस यहाँ पर जो ख्याति की राशि है, ख्याति की राशि कितना लेकर आया, एक हज़ार रुपये, तो एक हज़ार रुपये यहाँ पर लिख देते हैं, छः सौ पचास प्लस एक हज़ार रुपये प्लस ये वाली राशि को तेईस सौ पच्चीस रुपये, तो तेईस सौ पच्चीस रुपये को जोड़ देंगे। आप देखिए एक हज़ार, तीन हज़ार है ना, तीन और छः तीन नौ हज़ार, नौ, सॉरी नौ सौ पचहत्तर, पच्चीस सौ पचास पचहत्तर, तो तीन हज़ार नौ सौ पचहत्तर यहाँ पर हो गया, ठीक है, तीन हज़ार नौ सौ पचहत्तर, इन तीनों को जोड़ेंगे तो तीन हज़ार नौ सौ पचहत्तर आ रहा है। ये कौन सा, ये ख्याति की राशि है, ये जो उमेश की जो राशि अभी हमने निकाला उसको, और ये 650 जो पहले से चिट्ठा में रोकड़ में दिया हुआ है इसको, इन तीनों को हमको जोड़ना है यहाँ पर, ध्यान रखिएगा, है ना। अब डेप्टर, डेप्टर जैसे एक हज़ार रुपये का है, अब इसमें क्या बोला, संचय में सौ रुपये की, सौ रुपये की कमी करना है बोल रहा है, तो हम यहाँ पर देखिए सौ रुपये ही घटाएंगे, ठीक है, सौ रुपये ही घटाएंगे क्योंकि प्रश्न में लिखा है सौ रुपये तक तक की जाएगी करके, तो एक हज़ार में सौ रुपये घटा देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, नौ सौ रुपये आ जाएगा, ठीक है। स्टॉक, स्टॉक का मूल्य पहले पंद्रह सौ था लेकिन उसमें दो हज़ार रुपये करना है बोला है, तो हम स्टॉक करके दो हज़ार लिख लिख दिए। मशीनरी जो है पहले छः सौ पचास का था, उसमें डेढ़ सौ रुपये कमी करना है, तो हम यहाँ पे मशीनरी को कितना लिख दिए, पाँच सौ रुपया लिख दिए। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पे Balance Sheet जो है बना सकते हैं, ठीक। या तो मशीनरी में पाँच छः सौ पचास माइनस एक सौ पचास करके आप कमी डाल करके पाँच सौ रुपये लिख सकते हैं, या ऐसे भी डायरेक्ट जो है लिख सकते हैं। तो इस प्रकार का जो क्वेश्चन था, जो पिछले हमने क्वेश्चन क्रियात्मक को जो बनाया चौवालीस नंबर का, वैसा ही क्वेश्चन ये चौंतीस नंबर का सॉरी पैंतीस नंबर का भी प्रश्न है ये भी, और चौंतीस नंबर का भी प्रश्न, दोनों प्रश्न इसी प्रकार का है। तो आप इन तीनों प्रश्नों से जो है भली भांति समझ चुके होंगे कि यथेष्ट पूंजी लाएगा करके अगर प्रश्न देता है तो उसको किस प्रकार से हमको बनाना है। इसमें केवल ध्यान रखने वाली बात यह है कि यह रोकड़ खाता को करके लिखेंगे और यहाँ पर राशि को छोड़ दे रहेंगे, बाद में कैलकुलेशन होने के बाद इसको लिखेंगे। और इसी चीज़ को हम क्या रोकड़ में जोड़ना है कि ख्याति की राशि जो लेकर के आया और पूंजी की राशि जो कर लेकर के आएगा और जो रोकड़ पहले से दिया रहेगा चिट्ठा में, उन तीनों को जोड़ करके लिखना है। और इधर जो है ये जो हमको शेष जो मिला है, इस शेष को हमको यहाँ पर पूंजी खाता में लिखना है, ठीक है। तो इतनी चीज़ों को ध्यान में रख करके आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा और समझ में भी आएगा। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनको समझना थोड़ा सा कठिन होता है, लेकिन जैसा जैसा बताया जा रहा है उसी के हिसाब से आप समझने का प्रयास कीजिए। सारी चीज़ों को पकड़ते जाएंगे तो आपका क्वेश्चन आसानी से बनते जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नए जो चैप्टर है उससे क्वेश्चन बनाएंगे, क्योंकि जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उन सारे क्वेश्चनों को हमने इस वीडियो के माध्यम से कवर कर लिया। जितने भी हैं पुराने प्ले लिस्ट में जा कर के आप देख सकते हैं, सारे क्वेश्चन कवर हो चुके जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। इसके बाद के जो क्वेश्चन है आप चाहेंगे तो आप बना लीजिए, लेकिन उतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। लेकिन फिर भी आप अगर अपनी जानकारी के लिए बना सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।